नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। railway की परीक्षा में धांधली का आरोप लगा, अभ्यर्थियों ने किया उग्र प्रदर्शन। अब टाटा की 19 कंपनियों में युवाओं को मिलेगी नौकरी। बिहार के ये पांच एनएच बताए गए खतरनाक। अब छूटने लगा बेरोजगार का धीरज। देश भर में जारी है कोरोना के मामलों में गिरावट। अब चले बढ़ते हैं बिहार के शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Panchayati Raj विभाग में अंकेक्षक और उद्योग केंद्रों में परियोजना प्रबंधक परीक्षा का परिणाम जारी। बीते दिन कोरोना के वर्तमान तीसरी लहर के बीच में बीपीएससी ने Panchayati Raj विभाग की तरफ से अंकेक्षक और उद्योग केंद्रों में परियोजना परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि अंकेक्षक के लिए तीन सौ तिहत्तर पदों के लिए प्रारंभिक परीक्षा ली गई थी। प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम में चार हजार दो सौ उनसठ अभ्यर्थी सफल हुए हैं। वहीं उद्योग केंद्रों में परियोजना प्रबंधक की परीक्षा में भी परिणाम घोषित किए जा चुके हैं। इनमें उनहत्तर पदों के लिए प्रारंभिक परीक्षा ली गई है। नौ सौ उनहत्तर अभ्यर्थी प्रारंभिक परीक्षा में सफल हुए हैं। आपको बता दें कि उद्योग विभाग ने प्रोजेक्ट मैनेजर के उनहत्तर पदों के लिए पिछले साल फरवरी 2020 में आवेदन मांगे थे। फरवरी 2020 में लोक सेवा आयोग ने उद्योग विभाग में परियोजना प्रबंधक के लिए उनहत्तर पदों के लिए बहाली निकाली थी। railway की परीक्षा में धांधली का आरोप लगा, अभ्यर्थियों ने किया उग्र प्रदर्शन। अब यहां की ट्रेन सेवा भी हुई प्रभावित। बीते दिन railway की परीक्षा में धांधली का बड़ा आरोप लगाते हुए छात्रों ने उग्र प्रदर्शन किया था, जिसके बाद ही छात्रों पर पुलिस डंडा और आंसू गैस की बौछार की गई। इसी कड़ी में आंदोलन का असर आज नालंदा में भी देखने को मिला। सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी बिहार शरीफ railway स्टेशन पर पहुंचकर रेल ट्रैक को जाम करते हुए सरकार और railway बोर्ड के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते देखे गए। इस दौरान अभ्यर्थियों ने बताया कि परीक्षा के बाद बोर्ड द्वारा नियमों में परिवर्तन करके रिजल्ट जारी किया गया है, जिसके कारण मेधावी छात्रों का रिजल्ट नहीं हो पाता है। बोर्ड जो भी नियम जारी कर रहे हैं वो परीक्षा के पूर्व अभ्यर्थियों को बता दे, ताकि हम लोग उसी तरह से तैयारी करें। इस बार के रिजल्ट में रुपए का खेल चला है। गिरफ्तार हो सकता है मगध गिरफ्तार हो सकते हैं मगध विश्वविद्यालय के कुलपति। मगध मगध विश्वविद्यालय के कुलपति पर अब गिरफ्तारी की तलवार लटकने लगी है। मगध विश्वविद्यालय में 20 करोड़ रुपए के घोटाला मामले में फंसे कुलपति डॉक्टर राजेंद्र सिंह की गिरफ्तारी अब कभी भी हो सकती है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि बीते सप्ताह विशेष निगरानी विभाग के सामने पूछताछ के लिए हाजिर हुए मगध विश्वविद्यालय के वीसी की अग्रिम जमानत की याचिका निगरानी कोर्ट ने खारिज कर दी है। इसके बाद विजिलेंस के अधिवक्ता आनंदी सिंह ने अग्रिम जमानत का विरोध किया था। उन्होंने कोर्ट का मामला बताया था कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इस मामले में मुख्य आरोपी है, ऐसे में उन्हें जमानत नहीं दिया जा सकता, जिसके बाद ही अब यह संभावना जताई जा रही है कि उनकी गिरफ्तारी अब कभी भी हो सकती है। टाटा की 19 कंपनियों में युवाओं को मिलेगी नौकरी। अगर आप भी रोजगार की तलाश में बैठे हैं तो आपके लिए हमारे पास एक खास खबर है। टाटा की 19 कंपनियों में जल्द ही युवाओं को बहाल किया जाना है। मिली जानकारी के अनुसार राज्य सरकार ने सभी एक सौ उनचास औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने के लिए पांच हजार चार सौ छत्तीस करोड़ रुपए की योजना बनाई है। योजना के क्रियान्वयन को लेकर एमओयू पर श्रम संसाधन विभाग और टाटा टेक के बीच सहमति बन गई है और अगले महीने इस पर हस्ताक्षर होगा। इसके बाद टाटा टेक और विभाग के विशेषज्ञों की टीम द्वारा सर्वे कार्य प्रारंभ कर दिया जाएगा, जिसके बाद ही अब आने वाले दिनों में बिहार के युवा आबादी को टाटा टेक और उससे जुड़ी 19 कंपनियों में नौकरी मिलने का रास्ता खुल रहा है।
अब कर्मियों को Urdu सिखाएगी बिहार सरकार। हाल ही में बिहार मंत्रिमंडल सचिवालय ने एक प्रशिक्षण सत्र 21 फरवरी से प्रारंभ करने की घोषणा की है, जिससे कि बिहार के कर्मियों को Urdu सिखाने पर बिहार सरकार जोर देने वाली है। वैसे तो प्रदेश में Urdu को दूसरी राजभाषा का दर्जा है, लेकिन सचिवालय में Urdu में कामकाज करने वाले कर्मचारियों की काफी कमी है। इसी कमी को दूर करने के लिए समय समय पर मंत्रिमंडल सचिवालय Urdu प्रशिक्षण की व्यवस्था करता है, ताकि सरकारी कर्मचारी, पदाधिकारी से लेकर निजी क्षेत्र में काम करने वाले अधिक से अधिक लोग Urdu की जानकारी प्राप्त कर सके। इसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए बिहार सरकार अब नई तैयारी करने वाली है। इसको लेकर आवेदन मांगे गए हैं। प्रशिक्षण 120 घंटे का होगा। प्रशिक्षण के बाद परीक्षा भी ली जाएगी। ठंड और बारिश से Patna में अस्पतालों के OPD में घटे 60 प्रतिशत मरीज। Patna में कड़ाके की ठंड, बारिश और कोरोना के चलते शहर के सरकारी अस्पताल में OPD में मरीज की संख्या में गिरावट दर्ज की गई है। आलम कुछ यूं है कि मरीजों की संख्या अस्पताल में करीब साठ फीसदी कम हो गई है। आपको बता दें, शहर के पीएमसीएच, Patna एम्स, आईजीआईएमएस के अलावा गार्डनर रोड, राजवंशी नगर स्थित एलएनजेपी हड्डी अस्पताल, गर्दनी बाग अस्पताल में मरीजों की संख्या काफी घट गई है। ब्लड सैंपल, दवा काउंटर और डॉक्टरों के कमरे के बाहर मरीज की संख्या 30 से 35 प्रतिशत रह गई है, जबकि इमरजेंसी में मरीजों का दबाव बढ़ गया है। पीएमसीएच में सोमवार को एक हजार इकसठ मरीज इलाज कराने पहुंचे थे, जबकि ठंड और कोविड से पहले यहां रोजाना 2000 से 2300 के बीच मरीज इलाज कराने पहुंचे थे। अप्रैल और मई महीने में होगी इंटर मैट्रिक की विशेष परीक्षा। बिहार बोर्ड अप्रैल और मई महीने में इंटर और मैट्रिक की विशेष परीक्षा का आयोजन करवा सकता है। जानकारी के अनुसार ये बोर्ड का बड़ा निर्णय है और इसका दूरगामी परिणाम परीक्षार्थियों पर पड़ेगा। इसको लेकर बोर्ड ने स्पष्ट किया है कि जो छात्र इंटर की मुख्य परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे और उन्होंने सेंटअप की परीक्षा दी है तो विशेष परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। कई परीक्षार्थियों की शिकायत है कि सेंटअप की परीक्षा में शामिल हुए हैं, लेकिन स्कूल के प्राचार्य की गलती के कारण फॉर्म नहीं भर पाए या फिर मुख्य परीक्षा में शामिल नहीं हो पा रहे हैं। ऐसे परीक्षार्थियों को बिहार बोर्ड ने विशेष परीक्षा का अवसर दिया है। बिहार के ये पांच एनएच बताए गए खतरनाक। बिहार के पांच एनएच को बेहद ही खतरनाक श्रेणी में रखा गया है, क्योंकि एनएच पर हो रहे हादसों में आधे से अधिक इन्हीं पांचों एनएच पर घटित हो रहे हैं, जबकि जान गंवाने वालों की संख्या भी इन्हीं नेशनल हाईवेज पर सबसे ज्यादा है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि एनएच पर बिहार में तीन हजार दो सौ पचासी सड़क दुर्घटनाएं हैं। कुल हादसों का यह उनसठ प्रतिशत है। इसमें से पच्चीस सौ सत्रह जान गंवाने वाले यानी कि सतहत्तर फीसदी भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अधीन वाली एनएच पर हुई, जबकि पथ निर्माण विभाग के अधीन नेशनल हाईवे पर मात्र सात सौ अड़सठ लोगों की जान गई है, जो कुल तेईस फीसदी है। इस सूची में सबसे ऊपर एनएच इकतीस है, एनएच अट्ठाईस दूसरे स्थान पर है, वहीं एनएच तीस सड़क दुर्घटना के मामले में तीसरे पायदान पर है। बिहार की पांच पनबिजली परियोजनाएं बंद। बिहार की पांच पनबिजली परियोजनाओं को बंद कर दिया गया है। हालांकि बिहार में वर्तमान समय में कुल मिलाकर सत्रह पनबिजली परियोजनाओं का काम चल रहा था, इनमें से ही पांच को बंद कर दिया गया। मिली जानकारी के अनुसार जिन परियोजनाओं को बंद किया गया है, ऊर्जा विभाग ने वित्तीय वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस में इन परियोजनाओं के लिए राशि का आवंटन ही नहीं किया है। हालांकि बंद होने वाली परियोजनाओं पर पचपन करोड़ रुपए से अधिक खर्च भी किया जा चुका है, जिसके बाद ही अब पांच रुपए प्रति यूनिट से कम लागत और पचास फीसदी से अधिक काम पूरा करने वाली बारह परियोजनाओं को ही राशि मिलेगी। इसके लिए योजना के तहत लगभग एक करोड़ रुपए का आवंटन स्वीकृत है। इसमें से 14 करोड़ रुपए का आवंटन हाल ही में बिहार राज्य जल विद्युत निगम को उपलब्ध कराया गया है, जिसकी जानकारी विभाग के प्रधान सचिव संजीव हंस ने दी है। बिहार का यह जिला जुर्माना वसूलने में टॉप, लेकिन राजस्व में फ्लॉप। राजस्व देने वाले ईंट भट्टों का कार्य विभाग में वसूली की स्थिति बेहद ही चिंताजनक है। खनन विभाग की लापरवाही के कारण सहरसा जिला में राजस्व वसूली काफी मंथर गति से चल रहा है। मिली जानकारी के अनुसार चालू वित्तीय वर्ष के 10 महीने बीते जाने के बाद निर्धारित लक्ष्य के विरुद्ध महज पचपन दशमलव एक चार फीसदी उपलब्धि हासिल हो सकी है। खनन विभाग से निबंधित सहरसा और मधेपुरा जिले में लगभग छह दर्जन ईंट भट्टा संचालित है। भट्टा मालिकों द्वारा समय पर निबंधन शुल्क नहीं दिए जाने पर लगातार अर्थदंड बढ़ाए जाने का प्रावधान है, परंतु विभागीय अधिकारियों और कर्मियों की मिलीभगत से ये काम नहीं हो पाता। ऐसे में हर साल विभाग इस लक्ष्य से पीछे रह जाता है। सहरसा खनन विभाग का वार्षिक लक्ष्य एक पंद्रह सौ छिहत्तर दशमलव सात शून्य लाख है। इसके विरुद्ध अब तक आठ सौ उनहत्तर दशमलव चार चार लाख की वसूली ही की जा सकी है। विधान परिषद चुनाव में एकजुट हो रहा है विपक्ष। बिहार में जल्द ही विधान परिषद चुनाव का आयोजन होने वाला है। हालांकि इस चुनाव की अभी तक कोई आधिकारिक जानकारी तो साझा नहीं की गई, लेकिन राजनीतिक दलों के बीच में तैयारियां तेज हैं। वहीं इस चुनाव को लेकर महागठबंधन में भी लगातार जोर आजमाइश देखने को मिल रही है। हालांकि ये राह आसान नहीं होने वाली है, क्योंकि राजद एक सीट छोड़कर बाकी की सभी तेईस सीटों पर अपने उम्मीदवार देने का मन बना चुका है। वहीं कांग्रेस को उम्मीद है कि आला कमान के स्तर पर राजद सुप्रीमो की बातचीत में कोई रास्ता निकल आएगा। कांग्रेस कम से कम सात सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी में है। वहीं इस बीच भाकपा माले राज्य सचिव कुणाल ने सोमवार को बयान जारी कर कहा है कि उन्होंने उनकी पार्टी ने राज्य में निकाय कोटे से विधान परिषद की 24 सीटों पर हो रहे चुनाव में एनडीए के खिलाफ महागठबंधन के उम्मीदवारों को समर्थन देने का फैसला किया है। अब चूकने लगा बेरोजगारों का धीरज। बीते दिन से राजधानी पटना में NTPC के छात्रों का विरोध देखने को के बाद ही अब विपक्षी दलों की तरफ से बयानबाजी का सिलसिला शुरू हो गया है। इसी कड़ी में राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी ने कहा कि केंद्र की सत्ता में नरेंद्र मोदी को लाने में बेरोजगारों की बड़ी भूमिका थी, लेकिन अब उनका धीरज चूकने लगा है। सत्ता संभालने के दौरान प्रधानमंत्री ने प्रत्येक वर्ष दो करोड़ लोगों को काम देने का वादा किया था। इसी आधार पर भाजपा के पक्ष में हवा बनाई गई थी, लेकिन चिंता की बात यह है कि भाजपा की दूसरी बार सत्ता में आने पर भी बेरोजगारों का सवाल सरकार की नजरों से ओझल है। मालूम हो कि सोमवार को पटना समेत और आरा में छात्रों ने ट्रेन रोक दी। राजेंद्र नगर स्टेशन पर भारी बवाल हो गया। राजेंद्र नगर स्टेशन सात घंटे तक छात्रों के कब्जे में रहा। इतना इतना ही नहीं, स्थिति को अनियंत्रित होता देख पुलिस ने लाठीचार्ज भी कर दिया। बिहार में गठबंधन तोड़ने पर बोले Mukesh sahni. बिहार में इन दिनों एनडीए गठबंधन में तकरार की स्थिति देखने को मिल रही है। अलग अलग मुद्दों को लेकर सभी दलों की राय एक दूसरे से अलग अलग नजर आ रही है। कर्पूरी जयंती समारोह के अवसर पर सोमवार को पत्रकारों से बात करते हुए Mukesh sahni के बयान के बाद एक बार फिर से चर्चा तेज हो गई है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि एनडीए में सीट नहीं मिलेगी ये बात नहीं है, सीटों का वितरण गठबंधन के आधार पर होता है। अगर गठबंधन से सीट नहीं मिलती है तो हम स्वतंत्र है। बिहार विधान परिषद की सभी चौबीस सीटों पर लड़ने के लिए तैयार है। वहीं इसको लेकर वीआईपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और बिहार सरकार के पशुपालन और मत्स्य पालन विभाग के मंत्री Mukesh sahni ने एक बार फिर से राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की सराहना की है। साथ ही साथ ही उन्होंने सीएम नीतीश कुमार की भी जमकर प्रशंसा की। ओमिक्रॉन को आखिरी वेरिएंट मानने की ना करे भूल। अगर आप कोविड 19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को कोविड 19 का आखिरी वेरिएंट मान रहे हैं तो आपको समझने की जरूरत है, क्योंकि WHO ने साफ कहा है कि लोग इस गलती को करने से साफ तौर पर बचे। विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख टेड्रोस अधनोम गेब्रेयसस ने चेतावनी दी है कि कोरोना वायरस के और स्वरूप के आने के लिए आदर्श स्थिति बनी हुई है और कहा है कि यह मानना कि ओमिक्रॉन आखिरी स्वरूप है, यह हम महामारी के अंतिम दौर में है, खतरनाक सोच है। हालांकि उन्होंने इस दौरान लोगों को राहत देते हुए यह भी साफ कहा कि अगर अहम लक्ष्यों को हासिल कर लिया जाता है तो महामारी का घातक दौर इस साल खत्म हो सकता है। वर्तमान समय में महामारी के घातक चरण को खत्म करना हमारी सामूहिक प्राथमिकता होनी चाहिए। देश भर में जारी है कोरोना के मामलों में गिरावट। देश भर में कोरोना के मामलों में गिरावट लगातार जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार भारत में एक दिन में कोविड नाइन्टीन के दो लाख पचपन हजार आठ सौ चौहत्तर नए मामले सामने आने के बाद देश में संक्रमितों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ संतानवे लाख निन्यानवे हजार दो सौ दो पर पहुंच गई है। देश में लगातार पिछले पांच दिनों से कोविड नाइन्टीन के दैनिक मामले तीन लाख से अधिक सामने आ रहे थे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से मंगलवार सुबह आठ बजे जारी किए गए अद्यतन आंकड़ों के अनुसार देश में छह सौ चौदह और लोगों के संक्रमण से जान, जाने के बाद मृतकों की संख्या बढ़कर चार लाख नब्बे हजार चार सौ बासठ हो गई है। देश में अभी बाईस लाख छत्तीस हजार आठ सौ बयालीस लोगों का कोरोना वायरस संक्रमण का इलाज चल रहा है, जो कुल मामलों का पांच दशमलव छह दो प्रतिशत है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सौरभ मिश्रा, उमेश कुमार, नफीस आलम, बंटी कुमार, मिथुन कुमार पंडित, अमरदीप कुमार, अभय कुमार सिंह, राहुल बेचैनी 82, रजनीश कुमार, रामबाबू सिंह, कृष्णा कुमार यादव। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार उत्तर प्रदेश चुनाव में बिहार JDU का अकेले मैदान में उतरने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।